यूपी के कानपुर महानगर में दूशित पानी से रावतपुर में डाइरिया फैल गया है यहाँ पर सैक्लोग डाइरिया से ग्रसित हैं तो वहीं कई की हालत गंबीर है जिनका अस्पताल में इलाज चल रहा है छेतरी लोग का कहना है कि स्वास्रिभाग नगर निगम और वहां के अधिकारियों की लापरवाई की चलते ये हाल है वे कई दिनों से छेतर के पारसद और नगर निगम के अधिकारियों शिकायत भी कर रहे हैं लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई है यही वज़ा है कि आज यहां के हालात बेहाल हो गए है वहीं दूसरी और छेत्र की जंता का कहना है कि कानपुर के जिलादिकारी विशाग जी ने कुछ छेत्रों में जाकर वहां का हाल का जाजा लिया था और लोगों को आशवाशन दिलाए तरकि सारी विवस्ता ठीक कराई जाएंगी वहीं लोगों का आरोप है कि यहां पर कई सालों से सफाई नहीं हुई है उन्होंने कई बार अधिकारी और शिकायद भी की है लेकिन किसी ने उनकी सुद नहीं लिये जिसकी वज़े से आज ऐसे हालात हो गए है ब्यूरो रिपोर्ट आई पीन